भारत बामुकाबला साउथ अफ्रीका। भारत और साउथ अफ्रीका के दरमियान पाँच टी ट्वेंटी सीरीज़ जारी है। आज साउथ अफ्रीका और भारत के दरमियान दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला गया। भारत को साउथ अफ्रीका ने एक इबरतनाक शिकस्त दे दी। इससे पहले भी साउथ अफ्रीका ने पहले टी ट्वेंटी में भारत को शिकस्त दी है। आज दूसरा टी ट्वेंटी भी जीत कर सीरीज़ में दो सिफर से आगे हैं। अगर साउथ अफ्रीका एक भी मैच और जीत जाती है तो सीरीज़ जीत जाएगी। भारत के लिए मुश्किलात का सामना खड़ा हो गया है, क्योंकि अगर आगे वाले वो तीन मैच जीत जाए तो ही सीरीज़ जीत सकती है, वरना सीरीज़ साउथ अफ्रीका के हाथ में चली जाएगी। जिस तरह से साउथ अफ्रीका की टीम क्लासन के बैट्समैन से आज अच्छी इनिंग्स खेली है, इस तरह से पिछले मैच में डेविड मिलर ने भी काफ़ी शानदार इनिंग्स। पिछले मैच में भारत के बल्लेबाजों ने काफ़ी अच्छा रन खड़ा किया, दो सौ दो सौ बारह का टारगेट तो दिया, मगर साउथ अफ्रीका ने उसे रौंदते हुए पूरा कर लिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने 212 का रन दिया। अब बारी आई गेंदबाजों की, मगर पिछले मैच में भी गेंदबाजों ने कुछ खास खास कारनामा अंजाम नहीं दिया और गेंदबाजों की वजह से ही भारत को शिकस्त मिली। भारत की यह छोटी टीम या बी टीम कह दें तो ये साउथ अफ्रीका को हराने में कामयाब ना हो सकी। जिस तरह से पहले बैट्समैन विराट कोहली, रोहित शर्मा और के राहुल बैटिंग करते थे, उस तरह से बैटिंग देखने को नहीं मिलती। इसके अलावा गेंदबाजों की बात करें तो आज भुवनेश्वर कुमार ने चार विकेटें हासिल की और सबसे कम तरीन रेट दिया। इसके अलावा अगर हम बात करें जसप्रीत बुमराह की तो वो इस बार टी ट्वेंटी साउथ अफ्रीका की सीरीज़ में नहीं खेल रहे, जिसका खामियाजा भारत टीम भुगत रही है। नेक्स्ट मैच में अर्शदीप और उमरान मलिक को खेलने का मौका दिया जा सकता है, क्योंकि जिस तरह से युजवेंद्र चहल ने आज बॉलिंग की, एक विकेट तो हासिल की, मगर जिस तरह से रन लुटाए वो देखने को थे। आज भी भारत दूसरा टी ट्वेंटी मैच हार गया है और साउथ अफ्रीका अब सीरीज़ में आगे है। अगर वो एक मैच भी जा जीत जाती है तो भारत को उसी के होम ग्राउंड में शिकस्त होगी। इसलिए भारत पूरी कोशिश करेगा कि आगे तीन आने वाले टी ट्वेंटी मैच जीत। आप भी कमेंट में राय लाजमी दें कि भारत को कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए कि वो आगे तीन वाले मैच जीत सके। Thank you.